चलिए स्टार्ट करते हैं। इसका है चैप्टर नंबर वन है हमारा इंटीजर्स, ठीक है जी। और इसमें हम डायरेक्ट करेंगे एक्सरसाइज वन ए। तो बेसिक आपको बता देता हूँ कि इंटीजर्स होते क्या हैं, ठीक है। देखिए इंटीजर्स क्या होते हैं हमारे, इंटीजर्स जैसे इंटीजर्स हमारे क्या होते हैं ज़ीरो, तो ज़ीरो के यहाँ पे जो नंबर होते हैं one two three four, zero के राइट हैंड साइड पे पॉजिटिव नंबर्स आते हैं, ज़ीरो के लेफ्ट हैंड साइड पे नेगेटिव नंबर्स आते हैं, minus one minus two minus three, इस तरीके से। तो ये सारे हमारे इंटीजर्स होते हैं। तो इंटीजर्स क्या होते हैं, ज़ीरो, पॉजिटिव नंबर्स और नेगेटिव नंबर्स, ये हमारे इंटीजर्स होते हैं। पॉइंट वाले नंबर टू पॉइंट फाइव या टू अपॉन में फॉर एग्जांपल थ्री, ये डेसिमल नंबर्स हमारे इंटीजर्स नहीं होते, फ्रैक्शन नंबर भी हमारे इंटीजर्स नहीं होते। इंटीजर्स हमारे होते हैं ये वाले नंबर, ठीक है। चलिए अब हम करते हैं एक्सरसाइज वन ए, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, इसने बोला है फाइंड the सम। हमें क्या फाइंड करना है, हमें सम फाइंड करना है। हमें दिए हुए हैं, जैसे फॉर एग्जांपल हमें फर्स्ट पार्ट दिया हुआ है seventeen and minus eight, minus eight. तो देखिए इसका सम कैसे करेंगे, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पे सॉल्व करता हूँ सेवनटीन, सम का मतलब होता है प्लस, तो एंड की जगह पे लगाएंगे हम प्लस। तो ये माइनस एट है ना, तो माइनस एट लिखेंगे और इसको ब्रैकेट में लगाएंगे। ब्रैकेट में क्यों, क्योंकि दोनों साइन एक साथ आ गए ना, तो हम दो, हमें दोनों में से एक ही को रखना है, ठीक है। इसीलिए पहले स्टेप में ब्रैकेट लगा के दिखाते हैं। अगले स्टेप में क्या करे, करोगे आप, सेवनटीन, अच्छा प्लस माइनस की अगर फाइट हो जाए तो कौन जीतेगा, माइनस जीतेगा, सबको पता है प्लस माइनस माइनस होता है, ठीक है। तो माइनस आ जाएगा और यहाँ पे क्या रहेगा, यहाँ पे एट रहेगा, ठीक है। उसके बाद आप इसको सॉल्व कर दीजिए, कितना हो जाएगा, सत्रह में से अठारह गए, कितने बचेंगे हमारे, नौ बचेंगे। तो आप यहाँ पे लिख दीजिए नौ, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है जी। चलिए सेकंड पार्ट करते हैं इसका। सेकंड में क्या है, minus thirty six and nineteen, ये है हमारा, ठीक है जी। तो क्या करेंगे, सबसे पहले माइनस थर्टी सिक्स एंड की जगह पे प्लस, नाइनटीन की जगह पे नाइनटीन। देखो मैंने यहाँ पे ब्रैकेट नहीं लगाया, मैंने ऊपर ब्रैकेट लगाया था क्योंकि माइनस था। एक बात और, मुझे यहाँ पे ब्रैकेट लगाने की ज़रूरत नहीं है। मुझे ब्रैकेट कब लगाने की ज़रूरत पड़ेगी, जब एक साथ आ जाएंगे दोनों प्लस माइनस, जैसे यहाँ पे एक साथ आ गए तो मुझे ब्रैकेट लगाना पड़ेगा, क्योंकि अगर मैं ऐसे लिखूँ ना माइनस एट, अच्छा नहीं लग रहा, बंदा कन्फ्यूज भी हो जाएगा कि कन्फ्यूज़ हो जाएगा बंदा कि भाई प्लस है या माइनस है, तो इस तरीके से लगा देते हैं हम, ठीक है। इसमें क्या है कि इसमें तो बस कोई दिक्कत की बात नहीं है। अच्छा अब देखिए ये प्लस का है ये माइनस का है, तो क्या करेंगे, जब एक नंबर प्लस का होता है एक नंबर माइनस का होता है तो हम क्या करते हैं, सबको पता है माइनस करते हैं। तो थर्टी सिक्स में से आप नाइनटीन को माइनस कर देंगे, पहले माइनस कीजिए, सोलह में से नौ गए कितने बचेंगे हमारे, बचेंगे सेवन। यहाँ पर सी कैरी लिया था आपने तो टू बचा, टू में से वन गए तो वन, तो हमारा कितना आंसर आ गया सेवनटीन। अब देखो बड़ा नंबर कौन सा था, थर्टी सिक्स या नाइनटीन, थर्टी सिक्स बड़ा था, बड़े नंबर के आगे क्या है माइनस, तो आंसर में आएगा माइनस, ठीक है। ये बेसिक रूल्स हैं, सबको पता होंगे। चलिए अगला करते हैं।
थर्ड पार्ट, थर्ड में क्या है, माइनस ग्यारह एंड माइनस ट्वेंटी नाइन। तो देखो कैसे करोगे, माइनस ग्यारह सम की जगह पे plus again minus twenty nine, एक साथ आ गया तो माइनस। अगले स्टेप में क्या करोगे, माइनस ग्यारह दोनों में से एक को माइनस ट्वेंटी नाइन। अगर दो माइनस के नंबर होते हैं तो हम उनको प्लस करते हैं और जो आंसर आता है उसके आगे माइनस लगाते हैं। तो प्लस कैसे करेंगे, जैसे नॉर्मल हम प्लस करते हैं, इनको प्लस करो, नौ और एक दस, one carry two three four, forty आ गया, यहाँ पे लिखो फोर्टी, आप एक माइनस का साइन आ जाएगा। ठीक है, दो नंबर अगर माइनस के हों तो हम दोनों को प्लस कर देंगे और आगे क्या लगा देंगे, आंसर के आगे क्या लगा देंगे, हम माइनस लगा देंगे। ठीक है जी, चलिए अगला करते हैं अब हम। चलिए इसका करते हैं फोर्थ पार्ट। ठीक है जी, फोर्थ पार्ट हमारा क्या है, minus two three six plus five seventy three plus five seventy three. इसमें इसने ये वाला स्टेप दिया हुआ है, ये वाला फर्स्ट स्टेप नहीं दिया, सेकंड दिया हुआ है। ठीक है, कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है हमें इसमें, सिंपल सॉल्व करो। एक प्लस का एक माइनस का है, तो दो नंबर हैं आपके पास, एक नंबर प्लस का है एक नंबर माइनस का है, तो आप हमेशा क्या करोगे, बड़े वाले में से छोटे वाला नंबर आप माइनस कर दोगे। ठीक है, अगर दो नंबर होंगे आपके, एक प्लस का एक माइनस का, तो बड़े नंबर में से छोटे नंबर को आप माइनस कर दोगे। ठीक है, कैसे करेंगे देखिए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि छोटा नंबर माइनस का है या बड़ा नंबर माइनस का है। अगर एक नंबर माइनस का हो, एक नंबर प्लस का हो, फिर चाहे छोटा नंबर माइनस का हो या बड़ा नंबर माइनस का हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक प्लस का एक माइनस का, तो आप बड़े नंबर में से माइनस करना छोटा नंबर, फिर चाहे वो कैसे भी लिखा हो, चाहे पहले प्लस का लिखा हो या पहले बड़ा नंबर लिखा हो, पहले छोटा, कैसे भी लिखा हो, आप बड़ा नंबर लिखेंगे ऊपर, छोटा नंबर लिखेंगे आप नीचे। माइनस करो, जैसे माइनस करते हैं, थर्ड कैरी लेंगे थर्टीन, थर्टीन में से सिक्स गए सेवन, यहाँ पे बचा सिक्स, सिक्स में से थ्री गए थ्री, यहाँ पे फाइव में से टू गए थ्री, तो आंसर क्या आ गया आपका थ्री थ्री सेवन। इसके बाद आपको ये देखना है दोनों में से बड़ा नंबर कौन सा है, बड़ा नंबर कौन सा है फाइव सेवन थ्री, बड़े नंबर के आगे क्या है प्लस, तो यहाँ पे भी आएगा प्लस, छोटे नंबर के आगे क्या है माइनस, तो नहीं आएगा। अगर बड़े नंबर के आगे प्लस होगा तो आंसर में प्लस आएगा, बड़े नंबर के आगे माइनस होगा तो आंसर में माइनस आएगा। और थ्री थ्री सेवन के आगे क्या है प्लस, जिस नंबर के आगे कुछ नहीं होता उसके आगे प्लस होता है, प्लस को हम दिखाते नहीं है आपको, कभी भी हम ऐसे दिखाते नहीं है प्लस को लिखते हुए। तो अगर प्लस होगा तो लगाना नहीं है, बस नंबर लिख देना है, वो अंडरस्टूड है कि ये प्लस का नंबर है। और अगर माइनस होगा तो माइनस को लगाना पड़ेगा, ये हमें बता रहा है कि ये सेवनटीन माइनस का है, यहाँ पे हमें पता चल रहा है ये जो नाइन है ये प्लस का है, क्योंकि इसके आगे माइनस नहीं है तो ये प्लस का हो गया। जिस नंबर के आगे माइनस नहीं है वो नंबर प्लस का हो गया। ठीक है, चलिए अगला पार्ट करते हैं फिफ्थ। ठीक है, फिफ्थ में क्या है देखिए, चलो इसको रब कर देता हूँ फिर करूँगा मैं फिफ्थ पार्ट। माइनस थर्टीन ऐसे है ना, तो देखिए प्लस और माइनस में से अगर क्या करना होता है, जब दो साइन होते हैं प्लस माइनस के तो उसमें से हमें एक चुनना होता है। और हमेशा याद रखना प्लस माइनस की अगर फाइट होगी तो माइनस जीत जाएगा। तो इसको ऐसे लिखेंगे, प्लस माइनस का माइनस थर्टीन, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व कर देंगे। अब देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, बड़ा नंबर लिखेंगे। ये बड़ा नंबर किसका है, प्लस का, क्योंकि इसके आगे क्या है, प्लस है। देखते में समझ है ना, जिसके आगे कुछ नहीं उसके आगे प्लस होता है। तो और ये क्या है हमारा थर्टीन, तो ग्यारह में से तीन गए तो एट बचा, ठीक है। यहाँ पे आ गया हमारा नाइन, नाइन में से वन गए एट बचा तो नाइन, तो कितना आ गया हमारा नाइन एट एट। इसके आगे क्या है, कुछ नहीं, इसका मतलब प्लस है इसके आगे, ठीक है जी। चलिए चलिए सिक्स पार्ट करते हैं इसका हम। Minus four nine three plus two eight nine, एक नंबर प्लस का है एक नंबर माइनस का, तो मैंने आपको बताया था बड़ा नंबर ऊपर लिखेंगे और छोटा नंबर हम नीचे लिखेंगे और कर देंगे इसको सॉल्व। तेरह में से नौ गए हमारे बचे चार, यहाँ पे हो गया हमारा आठ, क्योंकि एक कैरी लिया था ना, तो एट में से एट गए हमारा कितना हो गया जीरो, फोर में से टू गए हमारा हो गया टू, तो कितना आंसर आ गया इसका two zero four. Four nine three बड़ा नंबर है और उसके आगे क्या है माइनस, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस, ठीक है। ऐसे करते हैं। चलिए ये हमारा हो गया complete question number first. Question number two में फाइंड द एडिटिव इनवर्स, हमें क्या निकालना है, एडिटिव इनवर्स निकालना है हमें। देखिए जी फर्स्ट पार्ट देखिए हमारा माइनस नाइन्टी सिक्स। देखिए एडिटिव इनवर्स क्या होता है, एडिटिव मतलब नाम से समझ में आ रहा है additive add, right, additive add. Inverse मतलब उल्टा, रेसिप्रोकल, इनवर्स मतलब उल्टा रेसिप्रोकल। तो इसमें आपको क्या करना है, एडिटिव इनवर्स में ये होता है, इसकी एक प्रॉपर्टी होती है, इसकी क्या होती है प्रॉपर्टी, इसकी प्रॉपर्टी क्या होती है, एडिटिव इनवर्स की प्रॉपर्टी ये होती है कि जब हम ये नंबर है इसका एडिटिव इनवर्स, जैसे इसने बोला है ना, आ, क्या बोला इसने, for example find the additive inverse, इसका एडिटिव इनवर्स वो होगा जिसको ऐड करने के बाद आंसर हमेशा जीरो आएगा। याद रखना आंसर क्या आएगा हमेशा जीरो, ठीक है। तो इसका एडिटिव इनवर्स क्या होगा, ऐसा इसमें क्या नंबर ऐड करूं कि आंसर जीरो आ जाए। तो देखिए ये 96 है ना, तो 96 ही ऐड करेंगे प्लस का, ठीक है, समझ में आ गया। तो एडिटिव इनवर्स क्या होता है, देखिए जो नंबर होगा उस नंबर का उल्टा कर देना, अगर नंबर माइनस का है तो उसको प्लस का कर दो, नंबर अगर प्लस का होगा तो उसको माइनस कर देना। अब देखो अब ये क्या है 96, 96 इसका एडिटिव इनवर्स है, तो माइनस नाइन्टी सिक्स और ये 96, अब दोनों को दोनों के बीच में लगाओ प्लस, तो आंसर कितना आएगा जीरो। तो एडिटिव इनवर्स में आंसर क्या आता है जीरो। अगर आपका दोनों को प्लस करके आंसर जीरो आ रहा है, ठीक है, तो आपका आंसर सही है, अगर जीरो नहीं आ रहा तो आपका आंसर गलत है।
चलिए सेकंड पार्ट कीजिए इसका, ठीक है। अब काफ़ी सिंपल है, मैंने आपको बता दिया। थ्री नाइन सिक्स, तो लिखिए थ्री नाइन सिक्स, जो नंबर यहाँ होगा वो यहाँ लिखेंगे, ये प्लस का है तो ये माइनस का। थर्ड पार्ट आ जाइए, कितना सिंपल है। अब दोनों को प्लस करके देख लीजिए, जीरो आंसर आएगा। कैसे करेंगे देखिए, थ्री नाइन सिक्स प्लस ये नंबर किसका, माइनस का, तो ऐसे लगाएंगे, मैंने आपको सिखा दिया, ऐसे ही लगाते हैं जब दो साइन आते हैं तो इसको ठीक करेंगे। थ्री नाइन सिक्स, दोनों में से एक साइन आएगा, थ्री नाइन सिक्स, अब इसमें इसका आंसर जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे करना होता है आपको ये, ये कि आपको करके करके नहीं दिखाना, मैं आपको बता रहा हूँ कि प्रॉपर्टी ये होती है। तो बेसिकली बस आपको ये आंसर लिख देना है, ठीक है। अब ज़ीरो है तो ज़ीरो का उल्टा हमेशा याद रखना ज़ीरो ही होगा। ऐसा मत करना कि ज़ीरो प्लस का है तो यहाँ पे माइनस का ज़ीरो लगा देना, ऐसा मत करना। ज़ीरो होगा तो आंसर हमेशा ज़ीरो लिखना, उसके आगे कुछ नहीं, ना प्लस ना माइनस, कुछ नहीं आएगा, बस ज़ीरो तो ज़ीरो, कुछ नहीं है मतलब प्लस होता है बेसिकली, बस ज़ीरो तो ज़ीरो लिख देना, बस ख़त्म बात। Fourth minus three one two five, तो ये हो जाएगा थ्री वन टू फाइव और माइनस का तो प्लस का हो गया, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू हमारा कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आ जाओ। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे क्या है, सब्ट्रैक्ट। हमें क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। देखिए जी कितना सिंपल है। फर्स्ट पार्ट देखिए इसका, thirty two from minus eighty. देखिए जी जब कभी भी आपको सब्ट्रैक्ट करना होगा ना, फ्रॉम के बाद वाला जो नंबर है, चाहे वो प्लस का हो चाहे माइनस का हो, किसी का भी हो, उस पूरे नंबर को उठा के लाना है, पहले लिखना है। कैसे, देखो इस पूरे नंबर को उठा के लाओ और यहाँ पे लिखो माइनस एट्टी पहले, ठीक है। अब फ्रॉम की जगह लिखो माइनस और इस नंबर को घुमा के यहाँ पे ले आओ, ये बन गया। याद आया? दोबारा से बताता हूँ क्या करना है आपको। फ्रॉम के बाद जो नंबर होगा, चाहे प्लस का हो चाहे माइनस का, उस नंबर को पूरा का पूरा उठा के लाना है, यहाँ पे रखना है थर्टी टू की जगह पे, और थर्टी टू की प्लेस यहाँ पे रखनी है और माइनस करना है। क्योंकि जब वो बोलते हैं subtract thirty two from minus eighty, from का मतलब क्या होता है, से, नॉर्मली सी होता है ना, तो इन्होंने बोला है सब्ट्रैक्ट करो बत्तीस को अस्सी में से, अस्सी में से मतलब एट्टी में से थर्टी टू को माइनस करो। तो एट्टी में जो में से हम माइनस एट्टी में से माइनस करें थर्टी टू को, तो जिसमें से माइनस करते हैं वो नंबर पहले आता है, मतलब फ्रॉम के बाद वाला नंबर पहले आता है। अब देखिए हमने रूल के हिसाब से लगा दिया। अब यहाँ पे आप क्या करेंगे, दो न, दो माइनस के हैं, दो माइनस के तो क्या हो जाता है, जब दो नंबर होते हैं माइनस के तो उनको हम प्लस करते हैं, तो टू आठ और तीन ग्यारह, कितना हो गया वन वन टू, और साइन किसका आता है माइनस का, ठीक है। ये हमारा आंसर आ गया। इसमें बच्चों कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, ये नहीं सोचना आपने अरे उसने तो क्वेश्चन में बोला था माइनस करने के लिए, आपने तो प्लस कर दिया यहाँ पे, नहीं, क्वेश्चन हमें दिया था, हमने रूल के हिसाब से क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया। Subtract thirty two from minus eighty, ठीक है। तो माइनस एट्टी में से हमें थर्टी टू सब्ट्रैक्ट करने थे, तो हम माइनस एट्टी को यहाँ पे लेके चले गए, फ्रॉम को हमने माइनस लिख दिया और थर्टी टू को हम यहाँ पे लेकर आ गए। उसके बाद जो क्वेश्चन डिमांड करेगा वैसे हम सॉल्व कर देंगे, ज़्यादा इसमें सोचने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है जी। चलिए रूल तो यही कहता है ना कि अगर दो माइनस के नंबर होंगे तो प्लस किया जाएगा और माइनस का साइन आगे आएगा, बस ज़्यादा नहीं सोचना, आगे बढ़ो, सेकंड पे आ जाओ।
Minus thirty six from forty two, minus thirty six from forty two. देखिए जी फोर्टी टू पहले आएगा, फ्रॉम की जगह माइनस, और ये माइनस है, एक और माइनस हो गया थर्टी सिक्स। जिस तरीके से अगर कहीं पे ऐसे लिखा हो प्लस माइनस थर्टी सिक्स, तो हम ऐसे लिखते हैं ना, तो उसी तरीके से अगर दो दो माइनस हो ऐसे तो ऐसा अच्छा लगता है? नहीं, ऐसे लिखो आप, कंफ्यूज हो जाओगे अदरवाइज़, ब्रैकेट लगा लीजिए आप, ठीक है, कन्फ्यूजन नहीं होगी ब्रैकेट लगाने के बाद। इसके बाद क्या करेंगे, पहले इन दोनों को हम सेटल तो कर लें। फोर्टी टू, दो माइनस की अगर फाइट होती है तो दोनों मिलके प्लस बन जाते हैं, ठीक है जी, याद रखना ये रूल। और यहाँ पे अगर थर्टी सिक्स, अब इसको प्लस कर देंगे, फोर्टी टू और थर्टी सिक्स को प्लस कर दीजिए, सिक्स और टू एट, फोर और तीन सेवन, सेवेंटी एट आंसर आ गया। दोबारा मत सोचना सर आपने प्लस कर दिया, अरे नहीं भाई, ऐसा नहीं करना बच्चों, आपको जो क्वेश्चन दिया हुआ है आपको रूल्स लगाने हैं। रूल क्या है यहाँ पे, रूल ये है कि फ्रॉम की जगह पे माइनस आएगा, फ्रॉम के बाद वाला नंबर पहले आएगा, उसके बाद जो क्वेश्चन डिमांड करेगा उस तरीके से हम सॉल्व करेंगे। थर्ड पे चलिए, minus forty three from minus fifty seven, minus forty three from minus fifty seven. देखिए फ्रॉम के बाद वाला नंबर पहले, फ्रॉम की जगह माइनस और एक नंबर माइनस का फोर्टी थ्री तो ब्रैकेट में आ जाएगा। अब इसकी जो ये साइंस वगैरह हैं इसको हम क्या करेंगे, एडजस्ट करेंगे, ठीक है, प्लस माइनस को सेटल डाउन करेंगे, माइनस माइनस प्लस, कितना हो गया फोर्टी थ्री। अब देखिए एक नंबर माइनस का एक नंबर प्लस का, तो क्या करते हैं, माइनस करते हैं, बड़ा नंबर ऊपर लिखिए, छोटा नंबर नीचे लिखिए, माइनस कीजिए, सेवन में से थ्री गए फोर, फाइव में से फोर गए वन, कितना आ गया वन फोर। बड़े नंबर के आगे क्या माइनस, तो इसके आगे भी माइनस आएगा, ठीक है, वेरी सिंपल क्वेश्चन है, कुछ है नहीं इसमें। चलिए इसके तीन पार्ट हो गए हमारे, अब इसको रब कर देते हैं, तीन पार्ट फिर कर लेंगे। फ्रॉम जीरो, तो इसका आंसर थ्री ट्वेंटी सेवन। बहुत से बच्चे कहेंगे अरे जीरो में से माइनस करोगे तो वही रहेगा, तो इसका आंसर हो गया थ्री ट्वेंटी सेवन। ऐसा नहीं करना, पहले आपको जो मैंने सिखाया है वो फॉर्मेट यूज़ करना है। फ्रॉम के बाद वाला नंबर पहले आएगा, फ्रॉम की जगह, फ्रॉम की प्लेस पे माइनस आएगा और थ्री ट्वेंटी सेवन घूम के यहाँ पे आ जाएगा, थ्री ट्वेंटी सेवन। अब बताइए इसका आंसर क्या आया, तो ज़ीरो तो हट जाएगा, तो इसका आंसर आया माइनस थ्री ट्वेंटी सेवन। देखिए ये आंसर है इसका, समझ गए जी, इसलिए लिखना पड़ेगा पूरा, एक एक स्टेप आपको करना पड़ेगा। अब है minus two two five from minus one three five, ठीक है जी, ये हमारा क्वेश्चन है। तो फ्रॉम के बाद वाला नंबर पहले आ जाएगा minus one three five, from की जगह पे माइनस, ये नंबर घूम के यहाँ पे आ जाएगा, तो पहले से इसके पास माइनस है तो इसको डाल देंगे ब्रैकेट में। अब हम क्या करेंगे, प्लस माइनस को सेटल डाउन करेंगे, माइनस माइनस हो जाता है हमारा प्लस, और ये हो गया टू ट्वेंटी फाइव। एक नंबर माइनस का, एक नंबर प्लस का, इस पे ध्यान नहीं देना कौन सा नंबर बड़ा है कौन सा छोटा है। सबसे पहले आपको क्या करना है, जब एक नंबर माइनस का हो एक नंबर प्लस का हो, बड़े नंबर को ऊपर लिखिए, छोटे नंबर को आप नीचे लिखिए और इसको माइनस कर दीजिए। फाइव में से फाइव गए जीरो, बारह में कैरी लेंगे तो बारह हो गया, बारह में से तीन गए नौ, यहाँ पे बच गया जीरो, नाइन्टी आ गया। इसका आंसर कितना आ गया, नाइन्टी। इसके बाद आपको क्या करना है, बड़ा नंबर कौन सा है, टू ट्वेंटी फाइव, इसके आगे क्या है प्लस, तो इसके आगे क्या होगा प्लस, प्लस को हम लगाते नहीं हैं, वो अंडरस्टूड होता है। चलिए इसका लास्ट पार्ट करते हैं, सिक्स्थ वन। समझ में आ रहा होगा आपको और मज़ा भी आ रहा होगा I hope. और जिन्होंने कहा था कि भाई सेवन्थ का कोर्स कराओ, उनको तो अलग ही मज़ा आ रहा होगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मज़ा आया या नहीं आया। चलिए फ्रॉम के बाद वाला नंबर पहले आएगा, फ्रॉम की जगह पे माइनस आएगा और ये माइनस सेवेंटी ब्रैकेट में आएगा, तो कितना हो गया, तो ये हो गया हमारा, ज़ीरो को हटा दीजिए, ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं है, है ना, या लिखना चाहो लिख लीजिए एक बार। माइनस माइनस कितना हो गया, प्लस हो गया, सेवेंटी हो गया, सेवेंटी में ज़ीरो प्लस करोगे, ज़ीरो में सेवेंटी प्लस करोगे, एक ही बात है, आंसर सेवेंटी होगा, ख़त्म। थ्री टू थ्री थ्री, ये क्वेश्चन है। देखिए जी इसमें क्या करेंगे, इसने बोला subtract minus two eight four from the sum of minus one four seven and two two three. डरने की ज़रूरत नहीं है, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। देखिए फ्रॉम के बाद जो होता है वो पहले आता है और ये बाद में आता है, ऐसा होता है ना। लेकिन इसने फ्रॉम के बाद क्या बोला है, फ्रॉम the sum of, मतलब इनका पहले सम करना पड़ेगा। सम मतलब प्लस, क्वेश्चन नंबर वन में क्या था, फाइंड the सम, सम मतलब प्लस, तो एंड की जगह पे प्लस आएगा। पहले देखो कैसे करेंगे, सिंपल आप लिखिए sum of minus one four seven and two three three equals to कितना होगा, देखिए माइनस वन फोर सेवन की जगह minus one four seven, and की जगह पे आएगा प्लस, क्यों, क्योंकि सम है, जब सम होता है तो एंड की जगह पे क्या आता है, प्लस आता है, और टू थ्री थ्री की जगह पे क्या आएगा, वो, वो अपनी जगह पे आ जाएगा ऐसे। अब क्या करेंगे, अब करेंगे टू थ्री थ्री में से वन फोर सेवन को माइनस, क्यों, क्योंकि एक नंबर माइनस का एक नंबर प्लस का, मैंने आपको सिखाया था एक नंबर माइनस का हो एक नंबर प्लस का हो तो माइनस किया जाता है। लेकिन सर क्वेश्चन में तो बोला सम, अरे भाई देखो डरो मत, क्वेश्चन में सम बोला है तो सम का रूल फॉलो किया जाएगा। तो रूल क्या था, एंड की जगह पे प्लस, रूल फॉलो करने के बाद जो क्वेश्चन डिमांड करेगा उस हिसाब से सॉल्व किया जाए किया जाएगा। Two three three one four seven one four seven, ठीक है जी। अब क्या करेंगे, इनको करेंगे हम माइनस, तो तेरह में सात गए छः बचा, यहाँ पे बचा दो, तो कैरी लेंगे तो बारह हो गया, बारह में से चार गए आठ, यहाँ पे बचा वन, वन में से वन गया जीरो, तो एक कितना आ गया एट्टी सिक्स, तो यहाँ पे लिखिए एट्टी सिक्स। प्लस का माइनस का बताइए, प्लस का आएगा, प्लस का क्यों आएगा, क्योंकि टू थ्री थ्री बड़ा नंबर है और बड़े नंबर के आगे जो होता है वो नंबर के आगे आता है आंसर में, लेकिन प्लस हम लगाते नहीं है क्योंकि वो अंडरस्टूड है। अगर नंबर के आगे माइनस नहीं है तो अंडरस्टूड है कि वो प्लस है। अब देखिए, अब ये जो 86 है ना, तो बेसिकली ये जो था ये, ये इसकी जगह पे अब क्या हो गया, इसकी जगह पे हो गया अब 86। ऐसे आपको क्वेश्चन में लिखना नहीं है पेपर में, मैं तो बस आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। Sum of minus one four seven and two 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 three three, इसकी जगह पे अब क्या हो गया 86। तो इसने क्या बोला था, subtract minus two eight four from, ये पढ़ो या बोलो फ्रॉम 86। तो इसने क्वेश्चन फोर में क्या किया, क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर थ्री को कंबाइन करके क्वेश्चन नंबर फोर बना दिया। क्वेश्चन नंबर वन में आपसे सम करवाया कि फाइंड द सम, आप वो सीख गए। फिर इस आप वो सीख गए तो उसने बोला कि भाई क्वेश्चन नंबर थर्ड में सब्ट्रैक्ट करो, आप एडिशन सीख गए, आप सब्ट्रैक्शन सीख गए, उसके बाद अब आपको क्वेश्चन नंबर फोर दे दिया, ठीक है। तो कुछ नहीं है। अब देखिए कैसे करेंगे। 86 फ्रॉम के बाद जो नंबर होता है पहले आता है, फ्रॉम की जगह पे माइनस आता है और ये नंबर बाद में आएगा, माइनस का है तो ब्रैकेट के अंदर आएगा, ठीक है। अब हमने रूल के हिसाब से सब्ट्रैक्ट इसने बोला था, तो रूल के हिसाब से हमने माइनस लगा दिया फ्रॉम की जगह पे। अब जो क्वेश्चन डिमांड करेगा वो करेंगे। अब क्वेश्चन डिमांड क्या कर रहा है, क्वेश्चन ये कह रहा है कि भाई पहले तो इन दोनों माइनस को आप एडजस्ट कीजिए। कैसे एडजस्ट करेंगे, दो माइनस है तो मिलके बन जाएंगे प्लस, और हो गया टू एट्टी फोर। अब कर देंगे इसको प्लस, क्वेश्चन जो डिमांड कर रहा है, ठीक है जी। छः और चार दस का जीरो वन कैरी, आठ और आठ सोलह एक सत्रह का सात वन कैरी, यहाँ पे आ गया थ्री, तो आंसर कितना आ गया थ्री सेवन जीरो। तो ये इसका आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिए, सिंप्लीफाई, जितना सिंपल हम कर सकते हैं, जितना सॉल्व हम कर सकते हैं हमें करना है। फर्स्ट पार्ट देखिए इसका, सिक्स प्लस टेन। देखिए जी ये ना जैसे फॉर एग्जांपल <clears throat> माइनस टेन इसके अंदर है, इसको बोलते हैं मॉड्यूलस। क्या बोलते हैं, मॉड्यूलस। इसका मतलब क्या होता है कि इससे बाहर जब हम नंबर निकालते हैं ना वो हमेशा पॉजिटिव आता है। कहीं पे लिखा हुआ है थ्री, तो जब बाहर निकालोगे तो थ्री रहेगा। कहीं पे लिखा है माइनस थ्री, इसके बाहर निकालोगे तो हो जाएगा थ्री। मतलब ये मॉड्यूलस फंक्शन क्या कहता है कि जब आप इससे बाहर नंबर को निकालते हो या कोई भी वेरिएबल है किसी को भी बाहर निकालते हो तो पॉजिटिव में आता है। तो मॉड्यूलस हमेशा पॉजिटिव रिजल्ट देता है, ठीक है। ये दो डंडे होते हैं, इसके अंदर कुछ होता है, फॉर एग्जांपल माइनस फोर, तो ये बच जाएगा हमारा फोर। तो दो डंडों को जब हम हटाएंगे, ठीक है, <clears throat> तो उसी तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे। देखिए कैसे, ये हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। तो सिक्स, अब ये प्लस का है प्लस, अब ये माइनस का टेन है, दो डंडों को हटा दो प्लस का हो जाएगा तो टेन का टेन लिख देंगे। तो आंसर कितना आ गया सिक्सटीन, ये आंसर हो गया। सेकंड पार्ट देखिए इसका, minus fifty plus minus two hundred plus three hundred, ये क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करेंगे। पहले ब्रैकेट को हटाएंगे तो ये माइनस फिफ्टी रहेगा, ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा टू हंड्रेड, और ये प्लस का हमारा कितना है थ्री हंड्रेड, ठीक है जी। तो अब देखिए पहले इन दोनों को सॉल्व कर लीजिए।
कब जब कभी भी आप कैलकुलेशन करते हैं तो ट्राई करें करो जो सिम जो मतलब सेम मतलब साइन के हैं उनको आप पहले सॉल्व कर लो, या फिर अगर कुछ कटता है, फॉर एग्जांपल ये तीन सौ है प्लस का, अगर यहाँ पे माइनस का तीन सौ होता तो मैं कैंसिल कर देता, या फिर ऐसे कर लिया करो। मतलब आपको एक ऐसा तरीका चुनना है जिससे आपकी कैलकुलेशन ईजी हो जाए। तो इनको सॉल्व करते कितना हो गया, माइनस टू फिफ्टी, दो नंबर माइनस के तो प्लस कर देते हैं। कितने आपके पास दो नंबर माइनस के हैं, तीन नंबर माइनस के, चार नंबर माइनस के, पाँच नंबर माइनस के, सबको प्लस कर दो और आखिरी में माइनस का साइन लगा दो, ठीक है, प्लस थ्री हंड्रेड, ठीक है। तो कितना आंसर आ गया, थ्री हंड्रेड और टू फिफ्टी, <clears throat> तो बचा फिफ्टी और प्लस का या माइनस का, प्लस का, क्यों, क्योंकि तीन सौ बड़ा है, तो हमारा आंसर हो गया ये। थर्ड पे आइए, <clears throat> third में देखिए क्या है, सोलह, ठीक है जी, प्लस माइनस सात ब्रैकेट प्लस चार प्लस माइनस नौ, ऐसे है। तो पहले ब्रैकेट को हम क्या करेंगे, ब्रैकेट को हम पहले हटाएंगे, ठीक है जी। तो देखिए सोलह का सोलह, ये प्लस माइनस माइनस सात, प्लस का चार, प्लस माइनस माइनस का नौ, ठीक है। अब क्या करेंगे, आप पहले प्लस वाले नंबर को सॉल्व कर लेते हैं। सोलह और चार कितने होते हैं, दोनों प्लस के तो हो गए बीस। अब ये सात और नौ दोनों को क्या करेंगे, प्लस, क्योंकि दोनों नंबर माइनस के तो प्लस कर सकते हो, ठीक है। तो सात और नौ को प्लस कर दो तो कितना हो गया, सोलह और माइनस का सोलह होगा, तो आंसर कितना आ गया, चार, ठीक है जी। देखिए सोलह और चार को आपने प्लस करा बीस हो गया, और माइनस सात और माइनस नौ को क्या करेंगे, प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा, इसको हम प्लस करेंगे कितना हो जाएगा ये सोलह, और साइन किसका आएगा, माइनस का। अभी आपको बताया था माइनस टू माइनस थ्री कितना होता है, प्लस करो five minus, minus two minus three minus four कितना होगा, सबको प्लस करो चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ माइनस, इस तरीके से करते हैं, ठीक है जी। तो हमारा ये आंसर आ गया। फोर्थ करते हैं इसका, फोर्थ पार्ट। फोर्थ में क्या कह रहा है इसने, <clears throat> देखिए सेवेंटी फाइव ये हमारा बड़ा ब्रैकेट है, ठीक है। मॉडुलस अलग होता है, मॉडुलस ऐसे होता है, ये जो होता है ना ये ये बिग ब्रैकेट बोल सकते हो आप इसको, ठीक है, बड़ा वाला ब्रैकेट, ठीक है। सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव कौन से आ गया, हाँ seventy five plus minus sixty, इस तरीके से, फिर बड़ा ब्रैकेट दोबारा से प्लस, अब क्या है दोबारा से बड़ा ब्रैकेट माइनस ट्वेंटी फाइव, ठीक है, प्लस माइनस ग्यारह, ठीक है, और ये बड़ा ब्रैकेट ऐसे होता है। देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले अगर आपके पास ऐसा क्वेश्चन आता है जिसमें बड़ा ब्रैकेट भी है छोटा ब्रैकेट भी है, इसको हम बोलते हैं छोटा ब्रैकेट, इसको बोलते हैं बड़ा वाला। तो पहले आप छोटे वाले को खोलेंगे, तो बड़े वाले को ऐसे ही लिखा रहने दिए, छोटे वाले को खोलिए, plus minus minus sixty, plus की जगह प्लस लिखिए, ये माइनस ट्वेंटी फाइव लिखिए इसको, प्लस माइनस माइनस ग्यारह, ठीक है, ये हो गया। इसके बाद आप क्या करेंगे, इसके बाद आप बड़ा ब्रैकेट खोलेंगे, ठीक है, सेवेंटी फाइव और माइनस सिक्सटी गए तो कितना बचा फिफ्टीन, ठीक है जी, ब्रैकेट लगाइए, प्लस इसमें कितना आ जाएगा, पच्चीस और ग्यारह, देखो कितने होते हैं, दोनों माइनस के तो प्लस कर देंगे, पाँच और एक छः, दो और एक तीन और माइनस का माइनस, तो कितना हो गया माइनस का थर्टी सिक्स, बड़ा वाला ब्रैकेट, सॉरी जो ब्रैकेट है वही ब्रैकेट लगाएंगे, ठीक है। अब ब्रैकेट को ओपन कर लेंगे तो पंद्रह plus minus minus thirty six, bracket छोटा हो या बड़ा हो, जब भी ब्रैकेट खुलेगा तो प्लस माइनस माइनस होगा। अब फिफ्टीन हो, फिफ्टीन हो गया और ये कितना थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स में से हम फिफ्टीन को माइनस कर देंगे, छः में से पाँच का एक, तीन में से ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन आ गया, छत्तीस बड़ा है तो माइनस का छत्तीस आ गया, ठीक है। तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, और अगर आप चाहो तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हो। पहले जो, ये जो ब्रैकेट है इसको हटा दीजिए, सेवेंटी फाइव माइनस सिक्सटी, अब ये प्लस माइनस माइनस पच्चीस, माइनस का माइनस ग्यारह, ऐसे कर सकते हो। तो इन तीनों को हम क्या कर लेंगे, पहले प्लस कर लेंगे क्योंकि तीनों एक जैसे हैं, मतलब माइनस के हैं, पच्चीस माइनस ग्यारह, सबको प्लस करो, पाँच और एक छः, नौ, छः सात आठ नौ, नाइन्टी सिक्स आ गया माइनस का, माइनस का नाइन्टी सिक्स। अब नाइन्टी सिक्स में से सेवेंटी फाइव को माइनस कर लो, छः में से पाँच गई तीन में twenty one, twenty one, ninety six बड़ा है, इसके आगे माइनस है तो माइनस आ गया, तो ऐसे भी आंसर आ जाएगा। तो दोनों में से कोई भी तरीका आप चुन सकते हैं, ठीक है जी। हमें ये वेरीफाई करना है, ठीक है। और हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है, जैसे फर्स्ट है हमारा फर्स्ट पार्ट, इनकी वैल्यू दी हुई है हमें, ए कितना दिया हुआ है हमें, ए दिया हुआ है हमें टू और बी दिया हुआ है हमें सिक्स, ठीक है। तो वेरीफाई करने माइनस सिक्स, तो वेरीफाई करने का मतलब क्या होता है, देखो ये लेफ्ट हैंड साइड ये राइट हैंड साइड, तो आप पहले लिखिए, ये वो लिखिए पूरा, A minus minus B equals to A plus B, आपको ये लिखना है। <clears throat> इसके बाद आपको क्या करना है, ए की जगह टू डालना है, तो ए की जगह डालेंगे टू, माइनस की जगह माइनस ब्रैकेट, माइनस की जगह माइनस, बी की जगह क्या डालना है माइनस सिक्स, तो बी की जगह माइनस सिक्स ऐसे आएगा, ठीक है, और ये यहाँ पे बड़ा ब्रैकेट आएगा ऐसे फिर, क्योंकि जब एक बार छोटा ब्रैकेट आ गया तो दूसरा ब्रैकेट फिर बड़ा आता है, ठीक है। इस टाइप से हम करेंगे। दोबारा से देखिए, एक बार दोबारा कराता हूँ रब करा के, ए की जगह क्या आएगा टू, ठीक है, तो एक डाल दीजिए टू, माइनस की जगह माइनस, अब ये माइनस है तो माइनस, ठीक है, माइनस क्या हो गया हमारा, माइनस हो गया। अब ये जो है सिक्स, अब ये माइनस बी की, अब देखो ये माइनस ये रहा, अब बी की जगह क्या डालना है माइनस सिक्स, तो माइनस सिक्स। अब दो ब्रैकेट आ गए तो इसको बड़ा बना दीजिए ऐसे, ठीक है। तो ये आप खुद ही प्रैक्टिस करते करते आपको समझ में आएगा कहाँ पे बड़ा आएगा कहाँ पे नहीं आएगा, माइनस लगा दीजिए, ठीक है जी। इक्वल्स टू ए कितना है मेरा टू, प्लस की जगह प्लस, बी कितना है मेरा माइनस सिक्स, तो माइनस सिक्स, यहाँ पे बस एक ही ब्रैकेट आएगा, ठीक है। यहाँ पे छोटा ब्रैकेट, फिर हमें एक और ब्रैकेट लगाने की ज़रूरत पड़ी तो हमने लगा दिया बड़ा ब्रैकेट। अब देखिए टू की जगह टू, ठीक है, माइनस और माइनस क्या होते हैं, पहले हम छोटा ब्रैकेट खोलेंगे जैसे मैंने आपको सिखाया है, ठीक है, माइनस माइनस प्लस तो हो गया छः, ठीक है, तो यहाँ पे कितना हो गया two plus minus minus six, ठीक है। अब ये बड़ा ब्रैकेट खोलो तो two minus six, two minus six, और यहाँ पे कितना है टू माइनस सिक्स, तो टू माइनस सिक्स मतलब सिक्स में से टू के बचे फोर और छः बड़ा है तो माइनस सिक्स में से टू के बचे फोर और छः बड़ा है तो छः के आगे माइनस है तो माइनस, तो हम यहाँ पे लिख देंगे एंड में वेरीफाइड, ठीक है। इस तरीके से हमें क्वेश्चन सॉल्व करना है।
चलिए रब करते हैं इसको। इस सॉरी इसका सेकंड पार्ट भी था, इसका सेकंड पार्ट भी तो है, मैंने क्यों रब कर दिया, कोई बात नहीं, गलती हो जाती है कभी कभार। मैं जल्दी से लिख लेता हूँ। ये ऐसे था मेरा, और क्या था मेरा, ए प्लस बी। इसका सेकंड पार्ट देखिए, सेकंड पार्ट क्या है इसका, A equals to minus three और हमारा बी है माइनस एट, बी कितना है माइनस एट। अगेन पहले ही लिख लीजिए, A minus minus B equals to A plus B. A की जगह माइनस थ्री तो लिखिए माइनस थ्री, माइनस की जगह माइनस, माइनस की जगह ब्रैकेट, माइनस की जगह माइनस, बी की जगह माइनस एट है तो माइनस एट, तो ये वाला ब्रैकेट अब बड़ा हो गया। ठीक है जी, समझ में आ गया क्या कर रहे हैं। ए की जगह क्या है माइनस थ्री प्लस बी की जगह क्या है माइनस एट, तो माइनस एट। सॉल्व कीजिए, माइनस थ्री माइनस, पहले बड़ा ब्रैकेट हम खोल, छोटा ब्रैकेट खोलेंगे, माइनस माइनस प्लस, तो प्लस का एट। यहाँ पे क्या minus three plus minus minus eight. अब देखो minus three minus eight, bracket खोलेंगे तो माइनस होएगा, ये प्लस, ये किसका है एट, अंदर किसका है प्लस का, जिसके आगे कुछ नहीं उसके आगे प्लस, ठीक है, तो माइनस प्लस माइनस हो जाता है, माइनस थ्री माइनस एट, ठीक है जी। आठ और देखो दो नंबर माइनस है तो प्लस करते हैं, आठ और तीन ग्यारह और माइनस का साइन आता है, आठ और तीन ग्यारह और माइनस का साइन आता है, यहाँ पे भी लिख देंगे हम वेरीफाइड, ठीक है जी। बी प्लस सी ब्रैकेट, ये हमें वेरीफाई करना है, ठीक है। पहला क्या है हमारा, ए कितना दिया हुआ है हमें, ए दिया हुआ है हमें फोर्टी टू, बी हमें दिया हुआ है इसने माइनस थर्टी सेवन और सी हमें दिया हुआ है इसने माइनस एट्टी वन। देखो हमें क्या करना है, वेरीफाई करना है। सबसे पहले ऊपर जो है लिख लीजिए ए प्लस बी, ठीक है जी, plus C equals to A plus B plus C, ऐसे लिख लिया। चलिए ए की जगह फोर्टी टू डालिए प्लस बी की जगह माइनस थर्टी सेवन, तो माइनस थर्टी सेवन ऐसे आएगा, ठीक है, ऐसे आ गया। अब ये जो ब्रैकेट है अब ये बड़ा ब्रैकेट बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पे छोटा था मगर अब हमने बड़ा बना दिया, ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। प्लस सी कितना है हमारा, माइनस एट्टी वन है, तो माइनस एट्टी वन इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे लिखिए ए है, ए की जगह क्या है फोर्टी टू प्लस बी की जगह क्या है minus thirty seven, minus thirty seven bracket में, ठीक है, तो बड़ा ब्रैकेट यहाँ पे आएगा। प्लस सी की जगह क्या है माइनस एट्टी वन, तो माइनस एट्टी वन, ठीक है, बड़ा ब्रैकेट यहाँ पे आएगा, ठीक है। तो फोर्टी टू पहले छोटा ब्रैकेट खोलेंगे, फोर्टी टू की जगह forty two plus minus minus thirty seven, बड़ा ब्रैकेट, अब plus minus minus eighty one equals to forty two plus ये कितना हो जाएगा मेरा, हो जाएगा माइनस का थर्टी सेवन, क्योंकि हम पहले छोटा ब्रैकेट खोल रहे हैं, प्लस माइनस माइनस का एट्टी वन। अब पहले इसके अंदर जो है ना उसी को सॉल्व कर लीजिए। सो फोर्टी टू में से हमें माइनस करना है थर्टी सेवन, ठीक है, तो कितने हो गए पाँच बचे, तो लिख दीजिए पाँच।
फाइव लिख दिया आपने। प्लस का माइनस का, प्लस का, क्यों? क्योंकि फोर्टी टू बड़ा है। अभी बड़ा ब्रैकेट को लगा के रखिए, ठीक है, माइनस एट्टी वन। इधर भी ये स्टेप करेंगे, फोर्टी टू प्लस, पहले हम बड़े ब्रैकेट के अंदर सॉल्व कर रहे हैं, दोनों नंबर माइनस के हैं तो क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे और साइन माइनस का आ जाएगा। सात और एक आठ, आठ और तीन ग्यारह और minus, so minus one one eight, ठीक है जी। आप देखिए five minus eighty one, bracket खोल दिया हमने, forty two plus minus minus one one eight, ये हमारा हो गया। चलिए एट्टी वन में से फाइव गए तो कितने बचेंगे? देखिए एट्टी में से अगर आप फाइव माइनस करते तो सेवेंटी फाइव बचते, यहाँ पे एट्टी वन है तो नंबर एक बढ़ा दीजिए सेवेंटी सिक्स, प्लस का माइनस का माइनस का, क्यों? क्योंकि एट्टी वन माइनस का है, बड़ा है। वन वन एट में से आप माइनस कीजिए फोर्टी टू, आठ में से दो गए छः, यहाँ पे कैरी लिया तो हो गया ग्यारह, ग्यारह में से चार गए सात, seventy six, seventy six, one one eight बढ़ा, इसका आगे माइनस है तो माइनस, तो यहाँ पे लिख देंगे हम वेरीफाइड, ठीक है जी। ए मेरा थर्टी टू है, ए मेरा कितना है थर्टी टू, कहाँ गया, B zero C minus forty four, B zero C minus forty four, जल्दी से A plus B plus C equals to A plus B plus C, जल्दी से हमने लिख लिया इसको। अब देखिए ए की जगह थर्टी टू प्लस बी की जगह कितना है जीरो, ब्रैकेट में डालिए, प्लस सी की जगह कितना माइनस फोर्टी फोर, ब्रैकेट में डालिए, ए की जगह कितना है थर्टी टू प्लस बी की जगह कितना है जीरो प्लस सी की जगह माइनस फोर्टी फोर, ठीक है। बड़ा ब्रैकेट यहाँ पे आएगा, इस केस में आएगा बड़ा ब्रैकेट। देखिए सबसे पहले इसको करिए, थर्टी टू और जीरो कितने होते हैं, थर्टी टू ही रहेंगे, plus minus minus forty four, इसको सॉल्व कीजिए थर्टी टू, ठीक है, zero plus minus minus forty four, पहले हमने छोटा ब्रैकेट खोल दिया, फोर्टी फोर में से थर्टी टू माइनस कीजिए, फोर में से टू गए टू, फोर में थ्री गए वन, बारह आया माइनस का, माइनस का क्यों आया पता है ना सबको, क्योंकि फोर्टी फोर बड़ा है। इसके आगे देखिए thirty two, zero minus forty four तो माइनस फोर्टी फोर रहेगा बस, ठीक है। और यहाँ पे कितना था, प्लस था, यहाँ पे प्लस लगाना मत भूलिए यहाँ पे, तो माइनस बारह, ये कितना है बत्तीस, plus minus minus forty four, तो माइनस बारह और फोर्टी फोर में से थर्टी टू गए, दोबारा कितने बचेंगे माइनस बारह, करके देख लीजिए, अभी हमने किया था ऊपर, देखिए फोर्टी फोर में थर्टी टू माइनस बारह, ठीक है, तो लिख देंगे वेरीफाइड। तो क्वेश्चन नंबर सेवन हो गया मेरा कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, क्वेश्चन नंबर एट में इसने क्या बोला है, fill in the blanks to make the following statements true, also name the property used. इसमें आपको क्या करना है, फिल इन द ब्लैंक्स करने हैं और आपको बताना है कौन सी प्रॉपर्टी इसमें यूज़ की गई है। काफ़ी सिंपल है, मैं आपको सिखाऊंगा, देखिए डरने की ज़रूरत नहीं है। पहले जो लिखा है उसको आप लिख लीजिए, ठीक है, ऐसे लिख लेते हैं पहले, ठीक है जी। पहला ये हो गया, ठीक है। चलिए सेकंड देखते हैं, सेकंड क्या है हमारा, पहले मैं सारे लिख लेता हूँ एक बारी में, फिर मैं आपको जल्दी से सॉल्व करवा दूंगा। घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं यहाँ पर हूँ आपको समझाने के लिए, ठीक है जी। और मेरी वीडियोस को आप अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, मुझे आप सपोर्ट कीजिए, ठीक है। और भी कोर्सेज़ मैं कराऊंगा, कोई अगर सिक्स्थ का बच्चा है तो वो भी सब्सक्राइब कर ले, सिक्स्थ की बुक भी मैं पढ़ाऊँगा, जल्दी स्टार्ट करूँगा। कोई नाइन्थ का है वो भी कर ले, नाइन्थ की भी मैं कराऊँगा, डरने की ज़रूरत नहीं है। पूरा Ratna Sagar, Monica Capoor, जितने भी इसके कोर्सेज़ हैं ना सारे करवाऊँगा इंशाअल्लाह, ठीक है जी। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैथ्स की मैं बात कर रहा हूँ, मैथ्स करवाऊँगा मैं, ठीक है। चलिए मैंने इसको ऐसे करके लिख लिया, ठीक है जी, ये मैंने लिख लिया। अब देखिए सबसे पहले हमें क्या करना है कि फिल इन the blanks करने हैं। Fill in the blanks to make the following statements true, ठीक है। तीन चार है तो यहाँ पे माइनस तीन हो गया, तो यहाँ पे क्या आएगा सोचिए, आप खुद ही सोचिए। देखो माइनस तीन माइनस तीन, तो यहाँ पे आएगा माइनस चार, तो लिख दीजिए माइनस चार, ठीक है जी। प्लस माइनस माइनस, तो इसको सॉल्व करो, ये कितना हो जाएगा minus three plus minus minus चार, ठीक है। इसको भी सेम ऐसा बनाना है, तो माइनस चार मैंने लिख दिया, ये प्लस माइनस क्या है थ्री है, प्लस माइनस माइनस थ्री, तो minus three minus three minus four minus four, बस उल्टा है, माइनस थ्री पहले था, यहाँ पे माइनस थ्री बाद में। ऐसा क्यों है वो क्यों नहीं, वो मैं आपको सब बताऊंगा, ठीक है, मगर आंसर सेम ही आएगा। देखो माइनस थ्री माइनस फोर हमारा कितना होता है minus seven, minus four minus three हमारा कितना होता है, ये भी माइनस सेवन होता है, आंसर सेम आएगा। लेकिन ये जो उल्टा पुल्टा हुआ है ना, ये क्यों हुआ है, इस प्रॉपर्टी का नाम क्या है वो बताऊंगा, अभी पहले आप सॉल्व कीजिए। सिक्स प्लस इतना की सिक्स आ जाए तो यहाँ पे जीरो लिखना पड़ेगा। देखो सिक्स प्लस जीरो हो जाता है हमारा सिक्स, देखो ये कितना हो गया सिक्स, और यहाँ पे कितना है सिक्स, आपको बराबर करना है, ठीक है। उसी तरीके से देखो यहाँ पे भी जीरो आएगा, क्यों, minus forty six plus zero equals to minus forty six, इसको सॉल्व करो तो माइनस फोर्टी सिक्स, ये तो पहले से ही माइनस फोर्टी सिक्स है, दोनों सेम हो गए, ट्रू हो गई हमारे स्टेटमेंट्स, ठीक है। अब इसमें देखिए, अब ये देखिए ध्यान से देखिए, चार प्लस का चार प्लस का ये रहा, छः प्लस का छः प्लस का ये रहा, क्या बचा माइनस का पाँच बचा, तो माइनस का पाँच यहाँ पे लिख दीजिए, हो गया। दोबारा देखिए माइनस का तीन माइनस का तीन माइनस का चार माइनस का चार, इसमें तो सिंपल होता है, छः छः था तो यहाँ पे जीरो आएगा, यहाँ पे भी सेम सेम है तो जीरो आएगा। अब यहाँ पे देखो चार चार छः छः माइनस पाँच माइनस पाँच हमने लगा दिया। अब हम लिखेंगे प्रॉपर्टी का नाम, देखिए ठीक है, ऐसे कर लीजिए। सबसे पहले पहले में पहले में जो हमारी प्रॉपर्टी यूज़ हुई है ना, मैं आपको बताता भी जाऊँगा। अपने बुक में पेज नंबर एट पे देखिए, सॉरी पेज नंबर आप आइए सिक्स पे आइए। देखो कहीं पर लिखा है ना ए प्लस बी, और इसको मैं बी प्लस ए भी लिख सकता हूँ, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, ठीक है। एक ही बात होती है। ये कौन सी हमारी प्रॉपर्टी होती है, ये होती है हमारी कम्यूटेटिव। कौन सी होती है हमारी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होती है। तो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में क्या होता है, उल्टा लिख देते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे मान लो ए प्लस बी है ना, तो इक्वल्स टू के बाद ए की जगह पे बी आ जाएगा और बी की जगह पे ए आ जाएगा। यहाँ पे देखो वही हुआ है, तीन की जगह पे चार आ गया और चार की जगह पे तीन आ गया। इसको बोलते हैं कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। समझ में आ गया? चलिए आगे बढ़िए। जिसमें जीरो आपको ऐड करना पड़ता है उसको बोलते हैं हम एडिटिव आइडेंटिटी। क्या बोलते हैं?
एडिटिव आइडेंटिटी। इसके बारे में और डिटेल में पढ़ना हो तो देख लीजिए, पेज नंबर सेवन पे टॉप पे दिया हुआ है existence of additive identity. Additive identity में क्या होता है, हम इसमें बेसिकली जीरो ऐड करते हैं। क्या करते हैं, जीरो ऐड करते हैं, बस ध्यान रखना है आपको। जीरो ऐड किया जाता है, ऐसे आता है। या फिर इसमें जैसे फॉर एग्जांपल आपको क्वेश्चन ऐसे भी दे सकते हैं, फॉर एग्जांपल आपको दे दिया ये, इसको क्वेश्चन को ऐसे भी दे सकते हैं, ठीक है, प्लस सिक्स। आपसे बोलेंगे बताओ क्या है, तो यहाँ पे सिक्स आएगा। तो ये भी हमारी एडिटिव आइडेंटिटी है। एडिटिव आइडेंटिटी में क्या होता है, जीरो ऐड करने के बाद सेम नंबर आ जाता है, ये सेम नंबर आ गया। तो एडिटिव आइडेंटिटी में आपको जीरो ऐड करना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें क्या है, ये भी हमारी सेम है एडिटिव आइडेंटिटी, ठीक है जी। अब आगे बढ़िए। अब ये देखो ये क्या है, ध्यान दो, इसका पहले मैं बता देता हूँ कौन सी, ये हमारी है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी में क्या होता है, जैसे इस बार ध्यान दो, यहाँ पे क्या था, ये दोनों ब्रैकेट में थे, यहाँ पे ये दोनों ब्रैकेट में आ गए, ठीक है। तो जैसे फॉर एग्जाम्पल कहीं पे लिखा है A plus B plus C, ये ब्रैकेट में है, तो इसको जैसे इसके बारे में आपको पढ़ना होगा तो पेज नंबर आप आइए पेज नंबर सिक्स पे, ठीक है। जैसे पेज नंबर सिक्स पे जो एग्जाम्पल दिया हुआ है मैं आपको वही समझाता हूँ। जैसे दिया हुआ है A plus B bracket plus C बराबर है A plus B plus C, ये इनकी जगह कोई नंबर भी हो सकता है, वेरिएबल भी हो सकता है। यहाँ पे ए प्लस बी है, यहाँ पे फोर प्लस थ्री ऐसे फॉर एग्जाम्पल फाइव, और यहाँ पे ए की जगह क्या है, ए हमारा कितना था फोर प्लस बी कितना है थ्री प्लस फाइव, ये ऐसे भी हो सकता है। मतलब ये तो आपको समझाने के लिए बताते हैं, इसकी जगह आप कोई भी नंबर डाल सकते हो, ठीक है, समझाने के लिए होता है, कोई भी नंबर आ जाए। तो ध्यान दो, इक्वल्स टू के इस तरफ और इस तरफ, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड। एक साइड में क्या होता है कि इन दोनों की दोस्ती है, फॉर एग्जांपल इन दोनों की दोस्ती है, दूसरी साइड में किसी और की दोस्ती हो गई। तो जब दोस्ती बदल जाती है, यहाँ पे ए और बी की दोस्ती थी, मतलब ए और बी एक साथ रह रहे थे यहाँ पे, ठीक है, राइट हैंड साइड में जाते क्या हो गया, बी और सी दोस्त बन गए, ए बेचारा अलग हो गया, ए की दोस्ती टूट गई। तो जब भी ये दोस्ती वाला सीन होता है, माफ़ कीजिए थोड़ा, जब भी ये दोस्ती वाला सीन होता है, फॉर एग्जाम्पल की दोस्ती बदल जाती है, टूट जाती है, तो वो होती है हमारी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। रब क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या है, fill each box with a correct integer. देखिए जी, पहला है नाइन माइनस, ये बॉक्स बना रखा है और यहाँ पे आपको दिया इलेवन, ठीक है जी। सेकंड है इसमें माइनस चौदह प्लस ब्रैकेट है, इक्वल्स टू मार्क कितना है आपका बाईस है। थर्ड है आपका six minus minus five plus nine. Fourth है आपका माइनस वन माइनस नाइन। देखिए जी कैसे कैसे सॉल्व करेंगे। पहले में क्या आएगा, देखो सबसे पहले आप मान लीजिए यहाँ पे, मान लीजिए यहाँ पे कोई एक्स मान लीजिए, मान लीजिए एक्स है, तो nine minus x equals to ग्यारह, तो एक्स को माइनस एक्स को यही रखेंगे, ठीक है, इक्वल्स टू ग्यारह। नौ को बॉर्डर पार कराइए, जब भी कोई नंबर या जब भी कोई वेरिएबल कुछ भी बॉर्डर पार करता है तो साइन चेंज होता है। नाइन बॉर्डर पार करेगा, माइनस का है तो उस साइड जाके हो जाएगा हमारा, सॉरी यहाँ पे प्लस का है तो उस साइड हो जाएगा हमारा माइनस का। तो माइनस एक्स हमारा कितना हो गया, ग्यारह में से नौ गए नौ दो ग्यारह, दो बचे। अब ये हमें एक्स निकालना था, माइनस एक्स हमें एक्स निकालना था, तो एक्स इक्वल्स टू माइनस को वहाँ भेज दो, ये माइनस है ना, जब ये माइनस वहाँ जाएगा तो माइनस ही रहेगा, तो माइनस टू हो गया, ठीक है, ऐसे समझ में आया। तो एक्स हमारा कितना हो गया, माइनस टू हो गया। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा हमारा, माइनस टू। अब सेकंड देखिए, माइनस चौदह प्लस एक्स इक्वल्स टू बाईस, तो एक्स को यहीं पर रहने दो, बाईस है, चौदह को वहाँ भेजोगे तो माइनस का, तो वहाँ पे जाके हो जाएगा प्लस का, तो एक्स कितना हो गया, चार और दो छः, दो और एक तीन, थर्टी सिक्स हो गया, तो ये लिख दीजिए थर्टी सिक्स। थर्ड देखिए, थर्ड मेरा क्या है, six minus minus five plus, यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे आपका एक्स है ब्रैकेट, ठीक है, ये जो है ना एक्स है यहाँ पे, ये जो आपका डब्बा है इसमें आपका एक्स है, यहाँ पे कितना नाइन, इसको सॉल्व कीजिए, सिक्स माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, ठीक है, plus x equals to nine, दोनों को प्लस कीजिए छः, ग्यारह plus x equals to nine, so x equals to nine, ग्यारह को वहाँ लेके जाएंगे तो माइनस हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे प्लस का था, एक्स इक्वल्स टू माइनस दो, तो कितना आ गया माइनस दो। अब इसको देखिए माइनस वन माइनस ये ब्रैकेट में हो गया हमारा एक्स इक्वल्स टू नाइन, डब्बे में एक्स हो गया, तो ये माइनस एक्स को यहीं छोड़ेंगे तो नाइन माइनस वन वहाँ जाके हो जाएगा प्लस का वन, ठीक है, तो माइनस एक्स कितना हो गया टेन, तो जब भी ऐसे होता है तो फिर इस ये माइनस इसको दे देते हैं, ठीक है, तो माइनस कितना हो गया माइनस टेन, तो माइनस टेन, ये हमारा सॉल्व हो गया। क्वेश्चन नंबर टेन में क्या है, यूज़, हमें यूज़ करना है या तो ये, या तो ये और ये। ये होता है आपको पता होगा ग्रेटर, ये होता है हमारा स्मॉलर और ये बराबर, इनमें से हमें एक यूज़ करना है। पहला देखिए इसका फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट में क्या है, माइनस पाँच प्लस टेन, ठीक है, और ये हमें यहाँ पे लगाना है, ठीक है, और दूसरी साइड क्या है, माइनस पाँच प्लस में माइनस चार, ये ऐसे है, तो सबसे पहले हम इसको सॉल्व करेंगे, तो माइनस पाँच प्लस टेन, ठीक है, ये ऐसे हो गया। अब ये कितना है, माइनस पाँच प्लस माइनस माइनस चार, तो कितना हो गया मेरा, दस में से पाँच के बचे पाँच, दस बड़ा है तो दस के आगे प्लस है तो प्लस आ गया। यहाँ पे देखिए ये माइनस पाँच और माइनस चार माइनस नौ, तो हमारा ये नंबर हो गया पाँच हो गया बड़ा माइनस नौ से। माइनस का नंबर हमेशा छोटा होता है, कहीं पे लिखा है तीन और कहीं पे लिखा है माइनस दस, तो ये नंबर हमारा छोटा है क्योंकि इसके आगे माइनस है, ठीक है। कहीं पे लिखा है तीन और कहीं पे लिखा है माइनस दो, तो भी ये नंबर छोटा है। नंबर क्या अगर ऑलवेज याद रखना, positive numbers are always greater than negative numbers, ये आपको याद रखना है। पॉजिटिव नंबर हमेशा नेगेटिव नंबर से बड़े होते हैं, फिर चाहे नेगेटिव नंबर छोटा हो बड़ा हो, पॉजिटिव नंबर छोटा हो बड़ा हो, कोई मतलब नहीं है। अगर एक नंबर पॉजिटिव है, एक नंबर नेगेटिव है, तो पॉजिटिव नंबर नेगेटिव नंबर से बड़ा होगा हर हाल में। सेकेंड पार्ट देखिए, Minus twenty nine plus seventy five और ये ऐसे seventy five plus minus twenty nine. देखो माइनस का ट्वेंटी नाइन है और ये कितना है प्लस का सेवेंटी फाइव। यहाँ पे देखिए सेवेंटी फाइव और प्लस माइनस का ट्वेंटी नाइन, सेवेंटी फाइव में से ट्वेंटी नाइन गए तो कितना आएगा देखिए, पंद्रह में से नौ गए छः बचा, यहाँ पे तीन में से दो गए, सॉरी छः में से दो गए चार, फोर्टी सिक्स, कितना आया फोर्टी सिक्स प्लस का, क्योंकि सेवेंटी फाइव बड़ा है। सेम यहाँ पे आ जाएगा, कितना आएगा फोर्टी सिक्स, क्यों, क्योंकि सेवेंटी फाइव बड़ा है, तो ये क्या हो गया बराबर, ठीक है, ये हमारा बराबर हो गया। चलिए इसको भी रब कर देते हैं। कौन सा पार्ट है इसका, थर्ड पार्ट। थर्ड में देखिए माइनस सात प्लस पाँच प्लस माइनस ट्वेंटी फोर, ठीक है जी, minus fifty two bracket plus thirty six. Solve कीजिए, माइनस सात प्लस पाँच माइनस ट्वेंटी फोर, पहले हमने ब्रैकेट को खोल लिया, minus fifty two plus thirty six. अब देखिए माइनस माइनस के नंबर को प्लस कीजिए, चौबीस और सात कितने होते हैं इकतीस, इकतीस हो गया माइनस का, और ये क्या है प्लस का पाँच, ठीक है। बताया था मैंने माइनस के माइनस, अगर दो नंबर तीन नंबर चार नंबर पाँच नंबर माइनस के सबको प्लस कर दो, माइनस का साइन लगा दो, ये कितना हो जाएगा फिफ्टी टू में से थर्टी सिक्स गए, ठीक है, बारह में से छः गए छः, चार में से तीन गए एक, सोलह, ये कितना हो गया सोलह हो गया माइनस का, क्योंकि फिफ्टी टू बढ़ा है। अभी तो कितना हो जाएगा इकतीस में से पाँच गए तो हमारे बचे सत्ताईस, सॉरी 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 इकतीस में से अगर हमारे पाँच गए तो कितने बचेंगे, देखो इकतीस में से अगर आप वन माइनस करोगे तो कितना हो गया तीस, उसमें चार और माइनस कर दो कितना हो गया छब्बीस, तो छब्बीस लिखिए, छब्बीस माइनस सोलह, ये छब्बीस भी माइनस का आएगा, क्यों, क्योंकि इकतीस बड़ा है। अब देखिए अगर दोनों नंबर ही माइनस के हैं तो आप क्या करोगे, माइनस का नंबर जितना बड़ा होता है वो उतना छोटा होता है। मिसाल के तौर पे ये नंबर देखिए, माइनस के साथ छब्बीस है और ये कितना है माइनस के साथ सोलह है, तो ये नंबर बड़ा है, क्योंकि माइनस अगर किसी नंबर के आगे आता है तो मान लीजिए कहीं पर लिखा माइनस पाँच और माइनस चार, तो ये बड़ा है, ये छोटा है। जैसे जैसे माइनस का नंबर बड़ा होगा, मतलब छः होगा, सात होगा, आठ होगा, तो वो और छोटा होता चला जाएगा, काउंटिंग बढ़ेगी और छोटा नंबर हो जाएगा, रूल होता है ये, ठीक है। तो इन दोनों में से कौन सा नंबर बड़ा है बताइए, ये बड़ा है तो ये छोटा है तो इसकी तरफ आ गया फेस इस तरीके से, ठीक है, माइनस फोर ट्वेंटी फाइव, ठीक है जी। फिर ये ब्रैकेट हो गया ऐसा, फिर क्या मेरा minus five sixty one plus इकतीस प्लस वन ट्वेंटी सेवन, देखो सॉल्व करते हैं इसको जल्दी से, seventy five plus ninety eight minus four twenty five, पहले तो मैं ब्रैकेट ही खोल रहा हूँ, माइनस फाइव सिक्सटी वन, अच्छा यहाँ पे तो ब्रैकेट पहले से खुले हुए हैं, ठीक है। तो चलिए पहले इन दोनों को मैं प्लस कर लेता हूँ, वन ट्वेंटी सेवन और थर्टी वन को, सात और एक आठ, तीन और दो पाँच और वन फिफ्टी एट, तो कितना हो गया minus fif five sixty one plus one fifty eight, यहाँ पे ये आ गया, ठीक है। अब इनको सॉल्व, पहले इन दोनों को प्लस कर लेता हूँ, सेवेंटी एट सेवन कितना है नाइन्टी एट और सेवेंटी फाइव, इनको करेंगे प्लस, आठ चार बारह तेरह का तीन वन कैरी, नौ दस सत्रह, वन सेवेंटी थ्री, माइनस फोर ट्वेंटी फाइव, ठीक है। फाइव सिक्सटी वन में से वन फाइव एट को माइनस करो, एक नंबर माइनस का एक प्लस का, तो माइनस करते हैं हमेशा बड़े नंबर में से। ग्यारह में से आठ गए, तीन बचा, फाइव में से फाइव गए जीरो, क्योंकि वन गए, फाइव में से वन गए फोर, फोर जीरो थ्री, माइनस का फोर जीरो थ्री, क्योंकि फाइव सिक्स वन बड़ा है तो उसके आगे माइनस है तो माइनस आ जाएगा। इसको सॉल्व कीजिए, फोर ट्वेंटी फाइव में से वन सेवेंटी थ्री को माइनस कीजिए, पाँच में से तीन गए दो, बारह में से सात गए पाँच, तीन में से एक गया दो, कितना गया टू फिफ्टी टू, किसका माइनस का, टू फिफ्टी टू माइनस का। अब देखिए दोबारा से दोनों नंबर माइनस के हैं तो ये number two fifty two four zero three से छोटा है दिखने में तो यही बड़ा होगा क्योंकि माइनस चल रहा है, तो ऐसे हो जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन देखो, इसने बोला है the sum of two integers is thirty, the sum of two integers, देखो ऐसे लिखा हुआ है इज़ थर्टी, ठीक है। The sum of two integers is thirty है ना। अब देखो यहाँ से करोगे फॉर एग्जाम्पल सोल्यूशन, आपको कैसे करना है बताता हूँ मैं। आप सबसे पहले लिखोगे वन इंटीजर कितना है, इसमें दिया हुआ है फिफ्टीन, ठीक है। फिर आप लिखोगे अनादर इंटीजर, अनादर इंटीजर, लेकिन इसके लिए यहाँ पे लगाओगे लेट, तो यहाँ पे छोटा ही आएगा, ठीक है। Let another integer be x, ठीक है। अब यहाँ पे लिखोगे ए टी क्यू, मतलब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इसने क्या बोला, this sum of two integers is thirty, this sum of two integers, मतलब एक इंटीजर ये हो गया, दूसरा इंटीजर ये हो गया, इनका सम मतलब प्लस कितना है, इज मतलब इक्वल्स टू कितना है thirty. This sum, sum of two integers, two integers is, is thirty, thirty. अब इसको सॉल्व कर देंगे, एक्स को यहीं रखेंगे, फिफ्टीन को कराएंगे बॉर्डर पार, तो बॉर्डर पार करके हो जाएगा माइनस का, ठीक है। तो एक्स मेरा कितना आ गया, एक्स मेरा आ गया फिफ्टीन। तो आप लिख दोगे अनादर या other, other integer is fifteen, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है जी। The difference of an integer a and minus thirteen is minus four. देखिए इसने बोला है कि the difference of integer, एक ए और दूसरा कितना है हमारा माइनस थर्टीन, इनके बीच का इसने क्या बोला है डिफरेंस, क्या बोला है डिफरेंस, कितना दिया हुआ है इज़ फोर, is मतलब इक्वल्स टू कितना minus four. Find the value of a. तो डिफरेंस का मतलब क्या होता है माइनस, तो जब भी दो है तो इनके बीच में माइनस लगाएंगे, मगर ये तो माइनस पहले से है तो इसको ब्रैकेट में डाल देंगे ऐसे। जब भी दो आ जाते हैं साइन या माइनस माइनस या प्लस माइनस या प्लस प्लस, ठीक है, तो हम ऐसे ब्रैकेट प्लस प्लस में क्या लगाते हैं ब्रैकेट लगा लेते हैं। कहीं पे लिखा हुआ है ए माइनस और माइनस फाइव पहले से है तो इसको ब्रैकेट में लगा लेंगे, ठीक है, तो वही वाला है। देखो इसको लिखेंगे कैसे, क्वेश्चन को देखिए, the difference of an integer a and minus thirteen is minus four, find the value of a. आप लिखोगे, देखो पहले ही लिख देता हूँ मैं, Difference of an integer a and minus thirteen is minus four. Sir आपने तो कहा था कि इंटीजर होते हैं हमारे ज़ीरो से लेफ्ट में चलो, राइट में चलो वन टू थ्री, लेफ्ट में चलो minus one minus two minus three. तो ये तो बोल रहा है कि the difference of an integer a, तो ए कैसे इंटीजर हो गया? अरे देखो ये जो कोई भी वेरिएबल होता है ना उसको भी वो इंटीजर बोल सकता है, वो ए को इंटीजर बोल सकता है, बी को बोल सकता है, सी को बोल सकता है, डी को बोल सकता है, क्योंकि इनकी कोई ना कोई वैल्यू तो डालोगे ना आप, या टू हो गई या वन, मतलब कुछ भी वैल्यू हो सकती है इसकी। तो चाहे वो ए बी सी डी लिख के बोले, ठीक है, ए बी सी डी मतलब एक एग्जाम्पल दे रहा है कि ए हमारा एक वेरिएबल है, तो एक हमारे यहाँ पे कोई कोई नंबर होगा। देखो अभी आप सॉल्व करो नंबर आ जाएगा। देखो the difference of an integer a, तो ए एंड एंड की जगह पे क्या आएगा, डिफरेंस मतलब माइनस। अगर ये बोलता सम तो एंड की जगह पे आता प्लस, याद रखना है। अगर बोलेगा डिफरेंस तो एंड की जगह पे आएगा माइनस, अगर बोलेगा सम तो एंड की जगह पे आएगा प्लस, अगर बोलेगा प्रोडक्ट तो एंड की जगह पे आएगा मल्टीप्लाई, ठीक है। ए माइनस, अब एक और माइनस है तो उसको ब्रैकेट में डालेंगे, सिखाया था मैंने आपको, ठीक है। इज मतलब क्या होता है, इक्वल्स टू, याद रखना इसका मतलब हमेशा ये होगा, माइनस फोर मतलब माइनस फोर। अब इसे सॉल्व करते हैं, a minus minus plus thirteen equals to minus four, thirteen को वहाँ पे करेंगे बॉर्डर पार, माइनस फोर तो अपनी जगह पर रहेगा, थर्टीन प्लस का है तो बॉर्डर पार करके हो जाएगा माइनस का, याद रखना प्लस बॉर्डर पार करके बन जाएगा माइनस, माइनस बॉर्डर पार करके बन जाएगा प्लस, मल्टीप्लाई बॉर्डर पार करके बन जाएगा डिवाइड, डिवाइड बॉर्डर पार करके बन जाएगा मल्टीप्लाई, ठीक है। ये हो गया। जब भी दो नंबर होते हैं दोनों माइनस में होते हैं तो प्लस कर देते हैं, कैसे देखो तेरह और चार, माइनस माइनस या प्लस कर दो, तेरह और चार सत्रह, और माइनस का साइन लगा दो तो माइनस सेवनटीन, तो मेरा ए कितना आ गया माइनस सेवनटीन। इसने क्या बोला था, find the value of a, तो आप लिख देना value of a is minus seventeen, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में इसने क्या बोला, this if the sum of minus eight and a is minus three, find the additive inverse of a. Sum of eight minus eight and a is three, ऐसे लिख लेना जैसे मैं करा रहा हूँ उसी में ऐसे करना है, ठीक है। ठीक है, इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया माइनस एट, एंड की जगह पे क्या आएगा, ये क्या है सम मतलब प्लस ए, इसकी जगह पे ये माइनस थ्री। अब तो मैंने आपको सिखा दिया कैसे होता है, ए को यहीं रखेंगे, माइनस थ्री अपनी जगह पे रहेगा, माइनस एट को बॉर्डर पार कराएंगे तो बॉर्डर पार करके माइनस एट हो जाएगा हमारा प्लस का एट, तो कितना हो गया, देखो एक नंबर माइनस का एक प्लस का, तो क्या करते हैं माइनस करते हैं, हमेशा याद रखना माइनस और प्लस की फाइट होगी ना तो माइनस जीतेगा। इसको ऐसे याद कर लो, ये माइनस है ये प्लस है, ये याद कर लो भाई ये जो माइनस है ना ये इसलिए जीतेगा क्योंकि भाई ये देखो माइनस मतलब एकदम शार्प है, ठीक है, तलवार की तरह काट देगा इसको, ए को, इसको काट देगा, ये क्या है प्लस है बेचारा, ये माइनस एकदम है ना, काट देगा इसका, इस ये समझ लो इस तरीके से।
और अपना तरीका कोई भी बना लो। देखो मैं आपको एक बात बताता हूँ, किसी भी चीज़ को याद करने के लिए ना उसको किसी चीज़ से रिलेट कर दिया करो। तो अगर आपको ये याद करना है, कोई भी चीज़ आपको याद करनी है लाइफ में, तो उसको रिलेट कर दो, उसको किसी से जोड़ दो, तो आपको बहुत ईजिली याद हो जाएगी। ठीक है, देखो ये कितना हो गया हमारा फाइव, प्लस का माइनस का प्लस का, क्यों? क्योंकि एट बड़ा है, एट के आगे प्लस है, तो ए मेरा कितना आ गया, फाइव आ गया। मुझे निकालना क्या था, मुझे निकालना था एडिटिव इनवर्स। कहाँ गया मेरा एडिटिव इनवर्स? हाँ, एडिटिव इनवर्स ऑफ ए कितना होगा? देखिए एडिटिव इनवर्स में क्या होता है मैं बताता हूँ आपको। एडिटिव इनवर्स में क्या होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल आपका फाइव है, तो इस पर आप ऐड करोगे ज़ीरो, इसमें ज़ीरो ऐड करते हैं तो वापस से फाइव हो गया, तो बस ये हमारा आंसर हो गया। मगर इसको लिखने का तरीका बता देता हूँ। ये इसको जैसे फॉर एग्जांपल ऐसे फाइव आ गया ना, मगर आप इसको लिखेंगे ऐसे नहीं, आप लिखे तो लिखेंगे इसको देखो ऐसे, additive inverse of A equals to five plus zero, ठीक है, तो इक्वल्स टू की साइड में लिखेंगे आप ज़ीरो, ठीक है, plus five equals to five, ऐसे लिखोगे आप, आंसर वही आएगा, मगर लिखने का तरीका ये है, तो लिखने का तरीका भी सही होना चाहिए। Additive inverse of A equals to five plus zero equals to मतलब ज़ीरो प्लस फाइव, साइड भी चेंज हो जाएगी, और जीरो देखो यहाँ पे हमने ज़ीरो प्लस कराया ना, तो आगे जाके साइड चेंज हो जाएगी इस तरीके से। देखो यहाँ पे ज़ीरो था, ये ज़ीरो यहाँ पे आ गया, आंसर सेम ही आएगा आपका। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए। A submarine was five eight two seven meter below sea level. If it ascends, ascends मतलब ऊपर आना, ठीक है, two twenty two zero zero meter, what is its new position. देखो क्या है, आपको क्वेश्चन अगर नहीं भी समझ में आया ना, आपको बस थोड़ी बहुत चीज़ें इसमें समझनी है। देखिए पहले हम लिखेंगे अ सबमरीन कितनी थी भाई ये, was five eight two seven meter below sea level, five eight two seven meter below sea level, ठीक है। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद हुआ it ascends twenty two hundred metre, ठीक है, इट असेंड्स का मतलब ऊपर आना, असेंड्स twenty two zero zero metre, ठीक है। हमें क्या निकालनी है, फाइंड दी न्यू पोजीशन, तो यहाँ पे लिखो न्यू पोजीशन, न्यू पोजीशन कैसे निकालोगे, देखो ये है ना न्यू, न्यू पोजीशन निकालो, ये है ना five eight two seven metre two two zero zero metre, ये माइनस करना है आपको। माइनस क्यों करना है, क्योंकि पहले इतनी नी-, इतनी नीचे थी, अब थोड़ी ऊपर आ गई, तो बताओ न्यू पोजीशन कितनी होगी, तो उतना माइनस हटा देंगे। फॉर एग्जांपल पहले यहाँ पे था कोई, कोई, कोई चीज़ यहाँ पे है पहले फॉर एग्जांपल, ठीक है, अब वो यहाँ से उठ के यहाँ पे आ गई, ठीक है। अब मैं पूछा बताओ इसकी न्यू पोजीशन क्या है, तो आप ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस आप इतना डिस्टेंस माइनस कर देंगे, है ना। तो देखिए सेवन में से ज़ीरो गए सेवन, मीटर की जगह मीटर लिख दो, मीटर में से मीटर गए ज़ीरो, ऐसे मत कर देना, गलत ऐसा नहीं होता भाई, मीटर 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 ही आएगा। सेवन में से ज़ीरो गए सेवन, टू में से ज़ीरो गए टू, एट में से टू गए सिक्स, फाइव में से टू गए थ्री, ठीक है। ये हमारा आंसर आ गया न्यू पोजीशन का। तो आप क्या लिख दोगे, new position is three six two seven, कितना, बिलो सी लेवल है ना, बिलो सी लेवल। बस आपकी बुक में पीछे दिया हुआ बिलो सी लेवल और minus three six to seven, तो ये माइनस बस इंडिकेट कर रहा है कि ये सी लेवल के नीचे है, ठीक है। उसमें आप कंफ्यूज नहीं होना, आप, आपको बस इतना लिख के आ जाना, आपका आंसर सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। ठीक है, फिफ्टीन में क्या बोला है इसने, on a particular day day the temperature of Gurugram at nine A M was fifteen degree Celsius. तो पहले लिख लेते हैं टेम्परेचर ऑफ गुरुग्राम, गुरुग्राम क्या है भाई, एट नाइन ए एम, ठीक है, कितना था जी, वॉज फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस, ठीक है। इसकी जगह भी हमारा, इसकी जगह हम क्या लगा सकते, देखो इज और वॉज दोनों की जगह पे आप इक्वल्स लगा सकते हो। ये मतलब प्रेजेंट की बात चल रही है, ये पास्ट की बात चल रही है कि इतना था, मतलब ये लगा सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। गुरुग्राम है, बट देखो भाई आपको पता होगा गुरुग्राम का पहले नाम था गुड़गांव, योगी जी ने चेंज कर दिया, हो गया गुरुग्राम, ठीक है जी। चलिए fifteen degree Celsius, by midnight it fell down to nine degree Celsius. हम लिखेंगे बाय मिडनाइट it fail, कितना हो गया, it fell to nine degree Celsius. ऐसे करके लिख सकते हो, equals to it fell to nine degree Celsius, ठीक है। It fell to nine degree, या फिर सिंपल इसको ऐसे लिखो it fell to, कहीं मैं आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता, नाइन डिग्री सेल्सियस, ये हो गया। By midnight it fell to nine degree Celsius, ठीक है। उसके बाद क्या लिखेंगे, the temperature of Mumbai at, तो एट इतना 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 इतना, temperature of Mumbai nine A M पे इतना था और वो ग्यारह डिग्री से हो गया हमारा छः degree, which fall was greater. तो पहले इसमें निकालते हैं कितना फॉल हुआ, it fell to इतना, अब हम निकालेंगे fall in temperature of, fall in temperature equals to, इसी की बात चल रही है, ऑब्वियस सी बात है, तो fifteen degree Celsius minus nine degree Celsius equals to six degree Celsius, ठीक है, सिक्स डिग्री सेल्सियस हो गया। अब हम लिखेंगे सेम ऐसे ही टेम्परेचर ऑफ, किसका टेम्परेचर है भाई सेकंड, मुंबई का। Temperature of Mumbai at nine A M कितना था जी, 11 degree Celsius and it, uh, fell down to 6 degree by midnight. तो लिखेंगे बाय मिडनाइट, ठीक है, it fell to कितना हो गया जी, 6 डिग्री सेल्सियस। तो लिखेंगे फॉल इन टेम्परेचर, कितना टेम्परेचर हमारा कम हुआ, 11 degree Celsius minus 6 degree Celsius कितना हो गया, 5 डिग्री सेल्सियस। तो देखिए किसमें ज़्यादा गिरा है टेम्परेचर, इसमें गिरा है, किसमें, इसमें। ये क्या था हमारा गुरुग्राम, तो आंसर में लिख देंगे fall in temperature of Gurugram is greater, बड़ा है, कितना बड़ा है, greater by 1 degree Celsius, ऐसे लिखना है। Fall in temperature of Gurugram is greater, ज़्यादा है, कितना ज़्यादा है, 1 डिग्री सेल्सियस, 5 डिग्री सेल्सियस, 6 डिग्री, तो 1 डिग्री सेल्सियस बड़ा है। इस तरीके से आपकी बुक के पीछे आंसर दिया हुआ है, इसलिए मैंने ये पूरी लाइन स्टेटमेंट उठा के लिख दी, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 16 में क्या है, complete the magic square so that the sum of the integers in each row column और डायगोनल्स is 12। देखिए जी, आपको एक ये दिया हुआ है मैजिकल रो का नाम, इसको मैजिकल वो बोला है इसने, मैजिकल स्क्वायर। स्क्वायर का मतलब हर साइड बराबर होती है, सारी साइड बराबर है, ठीक है। दो यहाँ पे डंडे हैं, एक और दो, ठीक है, और डायगोनल्स भी बराबर होती हैं किसकी, स्क्वायर की। अभी वो सब भूल जाइए क्या चीज़ है उसमें, मैं आपको समझाने चाह रहा, बस सिंपल एक डब्बा है हमारे पास, ठीक है। ये माइनस चार है, ये माइनस सात है, ये माइनस छः है। देखिए जी, इसने बोला है कि complete the magic square so that the sum of the integers, क्या सम ऑफ इंटीजर्स, इंटीजर्स मतलब वही नंबर की बात चल रही है, ठीक है, प्लस माइनस के कोई से भी नंबर हो, इन ईच रो कॉलम और डायगोनल, ईच रो हो गई, ठीक है जी, कॉलम हो गई और डायगोनल हो गई। कितना होना चाहिए? माइनस बारह। देखो रो क्या होती है? ऐसे वाली, ये रो है, ये देखो रो होती है ऐसे, कॉलम कैसे होती है? ऐसे, डायगोनल कैसे होती है? ऐसे, जैसे यहाँ से ऐसे ये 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 डायगोनल होती है, जैसे यहाँ से टच करके ऐसे ये डायगोनल, ये डायगोनल। तो स्क्वायर के अंदर अगर कोई फिगर है स्क्वायर तो उसके अंदर दो डायगोनल होती है। कैसे देखो, एक ऐसे एक ऐसे, ये डायगोनल होती है, ठीक है। तो इसके अंदर दो डायगोनल्स हैं, एक यहाँ से लेकर यहाँ, एक ऐसे, ये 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 ये, ये, ठीक है, दो डायगोनल्स बना के दिखाता हूँ आपको साइड में, तब आप कंफ्यूज ना हो अच्छे से। इसमें दो डायगोनल्स देखो, एक डायगोनल तो ये रही, एक डायगोनल ये रही, ठीक है। चलिए सबसे पहले देखिए जी, हमें कितना चाहिए? माइनस बारह। ये कितना है? माइनस सात, और ये कितना है? माइनस छः। दोनों को प्लस कर दो, क्योंकि दो नंबर माइनस से प्लस कर देता है, कितने हो गया? छः तेरह हो गया। किसका? माइनस का। हमें क्या चाहिए? माइनस का बारह। तो यहाँ पे मैं वन डाल देता हूँ, क्यों? क्योंकि देखो माइनस तेरह और प्लस का वन कितना होता है? माइनस बारह। तो ये वन मतलब प्लस का है, क्योंकि इसके आगे कुछ नहीं, इसका मतलब प्लस है ये, तो माइनस बारह आ गया। अब यहाँ पे भी मुझे ऐसे भी मुझे बारह चाहिए, तो देखिए माइनस चार और प्लस वन कितना होता है मेरा? ये होता है मेरा माइनस थ्री। मुझे कितना चाहिए? माइनस बारह। तो माइनस नौ इसमें कर देता हूँ, तो कितना हो जाएगा? माइनस बारह हो जाएगा। नौ और तीन बारह, तो माइनस नौ। माइनस नौ कैसे आया? देखो माइनस तीन था, मुझे माइनस का बारह चाहिए, मुझे क्या चाहिए था? मुझे माइनस का बारह चाहिए था, तो इसमें माइनस का नौ प्लस कर दो, मतलब माइनस का नौ लिखो यहाँ पे और इसको प्लस कर दो ऐसे, तो कितना हो गया? बारह, और दोनों माइनस के थे तो माइनस का साइन आ गया। अब देखिए डायगोनल मतलब ये माइनस छः और माइनस चार, माइनस छः और माइनस चार को प्लस करो तो कितना हो गया? माइनस का दस। अब इसमें माइनस दो और प्लस कर दो तो कितना हो गया? माइनस का बारह, ठीक है। तो देखो माइनस का हमने इसमें दो प्लस करा है माइनस, ठीक है, माइनस का दो प्लस करा है। अब देखिए, अब ये देखिए माइनस माइनस सात और माइनस चार कितने होते हैं? ये तो माइनस ग्यारह, माइनस वन को इसमें प्लस कर दो कितना हो गया? माइनस बारह, तो माइनस वन यहाँ पे लिख दीजिए। अब आप, अब देखिए ये हो गया माइनस छः और माइनस वन कितने होते हैं? माइनस का सात, तो इसमें आठ नौ दस ग्यारह बारह पाँच, तो माइनस पाँच इसमें प्लस कर दो तो हो जाएगा हमारा कितना? बारह हो जाएगा, माइनस पाँच। अब ये बच गया हमारा। अब माइनस पाँच और माइनस चार, देखो माइनस पाँच और माइनस चार होते हैं हमारा माइनस नौ प्लस करते हैं, तो इसमें हम माइनस तीन प्लस कर देंगे तो हो जाएगा माइनस बारह, तो माइनस तीन। अब काउंट करके देख लीजिए एक बार सबको, आपका बारह आ रहा है नहीं आ रहा, ठीक है, आ रहा है तो ठीक है, नहीं आ रहा तो गलत है। चलो ट्राई कर लेते हैं। सात और छः, देखो छः माइनस छः और माइनस सात होते हैं हमारे माइनस तेरह और प्लस का वन माइनस बारह। अब ये देखो पाँच चार नौ और तीन बारह, तीनों नंबर माइनस के हैं तो तीनों को प्लस कर देंगे और माइनस का साइन लगा देंगे। पाँच चार नौ और तीन बारह और माइनस का साइन माइनस बारह हो गया। तीनों नंबर माइनस के तो माइनस सबको प्लस कर देंगे, नौ दस बारह और माइनस साइन लगा देंगे माइनस बारह। ऐसे कर लीजिए सात तीन दस दो बारह, छः चार दस ग्यारह बारह, सबको कर, कर लीजिए, आपका बारह ही बारह आएगा, ठीक है। इसको कर लीजिए डायगोनल को, सात चार ग्यारह एक बारह, इसको कर लीजिए छः चार दस और दो बारह, माइनस बारह आ रहा है, ठीक है। तो हमारा हो गया ये क्वेश्चन कंप्लीट और इसी के साथ हमारी एक्सरसाइज वन ए हो गई कंप्लीट।